स्वामीनारायण दोस्तों, Akshar plant and planters में आप लोगों का स्वागत है। आज हम बात करेंगे फ्लावरिंग के बारे में। adenium में जो है फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है वापस से इस सीज़न की। जैसे नॉर्मली 2-3 बार adenium में अच्छी फुल फ्लैश फ्लावरिंग होती है। और क्या कुछ खाद हम यूज़ करें और क्या कुछ जो है टिप्स जो है फ्लावरिंग के लिए इम्पॉर्टेंट है, उसी के बारे में जो है आज का वीडियो हम लोगों ने प्लान किया है। तो दोस्तों वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली बात, फ्लावरिंग के लिए जो है सबसे इम्पॉर्टेंट जो न्यूट्रिएंट होता है फ्रूटिंग और फ्लावरिंग के लिए वो है पोटाश। जैसे आप लोगों को दिखा दूं, ऑर्गेनिक पोटाश मैंने रखा हुआ इधर आप लोगों को दिखाने के लिए। तो ये जो है ऑर्गेनिक पोटाश होता है, रेड कलर के ग्रेन्यूल जैसे आते हैं और कई जगह ब्लैक कलर का भी आता है, ऐसा नहीं कि रेड कलर का होएगा तो ही पोटाश होता है। ये PDM बोलते हैं इसको शॉर्ट में, पोटाश डिराइव्ड फ्रॉम मोलेसेस, मतलब मोलेसेस का बना हुआ ये पोटाश होता है। इसके अलावा सीवीड वाले भी पोटाश मार्केट में अवेलेबल हैं। तो दोस्तों फ्लावरिंग के लिए जो है, जैसे मैंने बताया, न्यूट्रिएंट तो अपनी जगह काम करता है, मगर और बहुत सी बातें होती हैं। तो दोस्तों कई बार हम खाद डाल डाल के कई बार मेरे को ऐसे आए सवाल कि सर हमने सीवीड डाल लिया, सर हमने पोटाश डाल लिया, सर हमने और भी जो है 0-0-50 डाल दिया, 52-34 डाल दिया, तो भी हमारे में फ्लावरिंग नहीं हो रही। तो कई बार जो क्या होता है कि बहुत ज़्यादा आप अगर न्यूट्रिएंट्स डालते हैं तो भी जो है वो पौधे के मीडिया को बहुत डिस्टर्ब कर देते हैं और फ्लावरिंग को जो है स्टार्ट नहीं होने देते आपके प्लांट में। तो जब भी आप खाद डालें, बैलेंस क्वांटिटी में डालें, एज़ पर रिकमेंडेशन डालें। ऐसे नहीं कि हमारा मन हो रहा है और हम ज़्यादा क्वांटिटी में डाल दें और यूँ सोचें कि अब जो है मेरे प्लांट्स में जो है फ्लावरिंग भर भर के आएगी। तो इन बातों का अपन ध्यान रखें। इसके अलावा जो है न्यूट्रिएंट्स तो अपनी जगह रोल प्ले करते ही हैं, मगर adenium में जो है फ्लावरिंग के लिए जो है धूप बहुत जो है इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया होता है कि धूप जब तक एक टेम्परेचर जो है या सन का एक्सपोजर जो है एक क्वांटिटी में adenium को नहीं मिलता है तो भी adenium जो है फ्लावरिंग नहीं करता है। जैसे नॉर्मली आप देखे होंगे कि adenium जो है 35 डिग्री तक जो है बहुत अच्छा फ्लावरिंग करता है। मिनिमम आप 20 से 35 के बीच में जब भी टेम्परेचर आपके एरिया में होएगा तो adenium बहुत अच्छी फ्लावरिंग करेगा। मगर हम जो हैं कई बार रखने की जो अपनी हैबिट्स होती है प्लांट की, कि कहीं भी अपन ने रख दिया और पौधे को अगर सफिशेंट धूप, सफिशेंट जो है सनलाइट नहीं मिल रही है तो भी जो है फ्लावरिंग जो है adenium के डिस्टर्ब होगी। तो आप जब भी adenium के प्लांट को रखें तो ऐसी जगह रखें जहाँ पे जो है उसको सफिशेंट धूप मिले। सिर्फ अपन डाल दिए खूब सारे न्यूट्रिएंट और सोचें कि मेरे पौधे में अब जो है फ्लावरिंग बहुत अच्छी होगी, तो वो कहीं ना कहीं जो है नहीं होती है।
तो नेक्स्ट जो है बात होती है वो है वाटरिंग की। वाटरिंग सफिशिएंट क्वांटिटी में पौधों को दें। कभी भी बहुत ऐसा डेजर्ट रोज़ समझ के ऐसा नहीं है कि हम जो है इसकी वाटरिंग की क्वांटिटी जो है घटाते जाएं घटाते जाएं और यूँ समझें कि कम पानी देने से जो है ज़्यादा अच्छे adenium फ्लावर होते हैं या प्लांट जो है ज़्यादा हेल्दी होता है, तो ये अपनी गलतफहमी है। अपने को बहुत ध्यान रखते हुए जो है वाटरिंग adenium में देनी चाहिए। रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट एक पॉइंट रह गया आप लोगों को बताने में कि रिपोर्ट जो है ईयरली आप कीजिए। रिपोर्ट अगर आप ईयरली करते हैं तो पौधे को जो है फ्रेश मीडिया मिलता है। फ्रेश मीडिया में सफिशेंट मात्रा में कार्बन होती है जो पौधे को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। इसके अलावा जो है पोटाश होती है जो एक इम्पॉर्टेंट रोल ज़रूर प्ले करती है, मगर जब भी आप जो हैं पोषक तत्वों पे बहुत ध्यान रखना ज़रूरी है, क्योंकि सिर्फ एक दो चीज़ें आप डाल के यूँ समझे फ्लावरिंग अच्छी होगी तो नहीं होगी। पोटाश के साथ और भी जो है सूक्ष्म तत्व वाले जो हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की भी जो है पौधे को ज़रूरत होती है। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके adenium में भी जो है बहुत सुंदर अच्छे भर के फ्लावर आएंगे। हर समय adenium में फ्लावरिंग होती रहे ये भी इम्पॉर्टेंट नहीं है। मैंने काफ़ी बार देखा है कि एक तरीके के adenium में एक बार में फूल आते हैं, दूसरे adenium में जो है थोड़ा सा टेम्परेचर में वेरिएशन आएगा तो फ्लावरिंग होगी। तो ऐसा भी नहीं है कि एक साथ मेरे जितने adenium है सारों में फूल आ रखा है, लगभग जो है 50% से ज़्यादा में आ रखा है, 50% में अभी भी जो है फ्लावरिंग नहीं। बहुत रिसेंट ग्राफ्टेड adenium है उसमें भी थोड़ी सी जो है डिले रहती है। तो इन बातों को आप ध्यान में रखेंगे तो आपके भी जो है adenium अच्छे से और हेल्दी वे में जो है फ्लावरिंग करेंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। Akshar plant and planters आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।